कि हां तो दोस्तों जो डिए इस सोन अलिका साथ सु चालिस है यह हमारे पास आया है जिसमें प्रोब्लम थी बार-बार इसका जो इंजन ओईल कम पढ़ रहा है तो काफी कुछ इसमें हमने कोशिच कर ली थी उसकी के बाद मैंने जो है वीडियो डाला था तो आप लोगों का काफी अच्छा रिस्पोंस मिला और सबसे अच्छा जो रिस्पोंस मिला है वह हमारे उस्ताज है उनका मिला है उन्होंने मुझे इस्पेशली फोन करके बताया इस टेक्टर के लिए कि आपको कुछ नहीं करना है आपको इसमें यह चीज कर देना है और इसके बाद जो है आपकी प्रोब्लम शोट आउट हो जाएगी और इतना तक कहा उन्होंने मेरे से क्या आप तो वह चीज कर दो प्रोब्लम शोट आ प्रोबलम्ट अब मुझें क chili मैं चुकी है तो उससे बी मुझे काफी अच्छा लगा अगर मुझे यह फटातब तो तो मैं बहुत पहले इसका वीडीो डाल देटा है पर मेरी कोशिच Oh 네 कि पहले उसको इसका देख लेना होता है एशा निया कि मैंने इसके लिए साला नहीं लिए अर का इन ङसी में उन से मैंने जला लिए जो है Ohio पा करेंगे उसको मैंने चेक भी किया है अभी तरीके से मैंने चेक करा वो भी दिखा देंगे और बाकी काफी इसने परिशान करा फिर जो अमार अस्ताज हैं उनका मैं शुक्रियाद करता हूं उनको बहुत-बहुत धन्निवात देता हूं कि उन्हों परिवार है आपको मेरे से एक बात पर करनी चीए ती सलाह लेने में कुछ नहीं बिगड़ता आपको करना नहीं करना वह अलग बात है काफी देड़ तक हमारी बात हुई उनसे नेरेज जी जांगड़ा उनका यूटूब चैनल भी एक तो उन्होंने मुझे बताया इस्पेशली फोन करके कि आप इसका हाइड़ोलिक पंप चेंज कर दो आपके प्रोब्लम में इसकी शोट आउट हो जाएगी तो आज ही टेक्टर आया है काफी दिनों बात दूसरे यह तीसरे दिना दुवाद मैंने इसको टेक्टर को रुखव अब भी इसमें और वह भी दिखा देते हैं कि इसका जो ईल अभी कम है तो इन चार दिन चलाओगा डिक्टर ही चार्मत दिन चलाओगा अभी इसमें इस जागे आउए इसने यह करा था हमने वापस से इस जेगे जा चुका है आगे अगे सारा कुछ मैंने अगले वीडिय लेका आते ह। वो मैंने को वोलां या डो टी का पंप लेका आना वर्ट इसको को खो लेंगे और किस तरी के से मैने इसको चेक किया एसा निन कया है हम दो प्रिद कर लगा me आई मैरे से सिर्फ एक घलती वही कि मैंने इसका जो आयडीकनल व३ sortie करें तो मुझे इसको चेक कर ला किया तो मुझे यह से लगा कि इसमें पर नहीं जा रहा है तो इन्जन में जा सकता है जैसे जा यह यह नहीं हुआ है और काफी कुछ इसमें परिशानी हुई तो जितने भी लोगों ने मुझे कमेंड किया है पॉजिटिव कमेंड ज्यादा दर मेरे पाद यह आये हैं कि इसका जो हाइड्रोलिक होईल है यह पंप है यह चेंज कर दो और आपकी जो प्रोब्लम है शोट आउट हो जाएगी और काफी लोगों ने अलग भी कमेंड किये कि आप इसके जो है पुझे लाइनर पिश्टन फिर से चेंज करो तो मैंने किये हुए हैं अ जिसका कोई लिंक नहीं है जिसके ने बोला कि इसके जो में मिगें है वो चेंज कर दो है कि तो सबी न अल्ग अलग कमेट कि कोई किा भड़ ज्यादा तर जो कमेंट में रफास आए हैं को कमेंट यह कि है इसका आइडल पनप है इसमें प्रोब्लम है तो आज हम इसका इडलिक पंप जो चेंज करेंगे और साथ इसके जो हाइड लिक का विल है वह भी चेक करेंगे मैंने तो चेक किया हुआ है सबसे बिले इसका है डॉलिक हम चेंज करेंगे फिर आप लोगों को दिखाएंगे करें और यह कंप्रिट होता है नहीं होता है मुझे तो कंपरम है कि यह टेक्र कंपिट होगा क्यों कि जो स्थाज ने बोला है तो उनके साथ वाक्या हो चुका है हुआ शाल है वह आप लोग मुझे बताना इसके जो पृष्टण वह सीज़ था वो भी दिखा देंगे आगे आपको एक इसका पृष्टन सीज़ता एक इसका लाइनर है वह सीज़ता इस लिए मैंने चेंज करा आप बीना उसके चेंज गिया यह देखो आप इसका ब्रिप् मैं इसके रिंगे नहीं है कि दुंग सारा कुछ करने के बाद इसमेंधे नहीं है थे ये पिर DO लगा दो तो काफियत तक वह बात भी सही है पर उससे प्रोब्लम शोट आउट नहीं होगी क्योंकि मैंने अभी जब आया था अभी मैंने इसमें तर्म इस्टेट वाल लगा रखा है मुझे भी लगा था कि हो सकता है कि जो इंजन है ठंडा चलता है उसकी वजह से भी लुठ तो कि उसकी वजह से भी दिक्क्त वाल लगाया मैंने उसके बाद उठाया तो तर्म इस्टेट वाल से फ़रक्ने बढ़ा है फरक काई से बढ़ेगा वह आप लोग देखना भी और मैं तो शोर हूं कि इसकी जो प्रोब्लम है शोट आउट हो जाएगी क्योंकि काफी लोग धन्यवाद करता हूं एक बार फिर आप लोगों के मार्यम से बहुत अच्छा लगा मुझे मैंने उनके फोन इसलिए नहीं लगाया क्योंकि मैंने जितने भी लोगों से करके बोला तो कोई बोलता है इसका हेट का काम करवा दो कोई कहता है इसके लाइनर चेंज कर दो कोई पर हमारे जो यहां के जो मेकीने उन्होंने बोला तो सही किसका है यूदि कर लो पर मैंने इसका है चेक भी करा फिर भी जो है यह प्रोब्लम शोट आउट नी हुई उसके बाद वाइनल में मैंने इसका वीडियो बनाया था इससे अच्छा तो मैं अगर डारेक्ट उस्ताज के फोन कर लेता तो काफी अर्थ तक मुझे इसमें कामिया भी मिल जाती पर मैंने सोचा कि अगर फोन भी लगाएंगे अगर वो भी कि जो है आप इसका आइडोलिक पंप चेंज कर दो अगर आपके प्रोब्लम शोट आउट नहीं होती है तो पैसे मेरे से ले लेना निश्यन तो कि आप तो इतनी बड़ी बात कोई किसी के लिए नहीं बोलता है उन्होंने बोला कि अगर फिर भी अगर कोई बात हो तो मेरे आइडोलिक पंप में यह आप इसका खॢ़ लेते हैं और दिखाते हैं आपको निकाल लो निदो वहा है निकाल निकाला ह unfa में बांको ढेंगे यह जो है को अदिन बनाल जाए चे较ओ आ방तल मुझे अर्छ अगाल मेंने इसको आइपको wrath छेक किया था पिर भी आप लोगों को एक बार विलकुल भी यहां पास में लाके दीखा अभी हम ने इसमें डीजल डाल रखा है अब वह मैं इसको डीजल को इसमें जो पंप निकलेगा वह दिखाएंगे को कौन का निकलेगा यह सोना लिखा कमपनी का पंप लाएं और पहले जो company ले रही है अगर इक बाषभ और यह में गायक का है बोष कंपनी का प्मेश कंपनी का पंप यहीं कंपनी लिखी हे अभी जो सव राज ट्रीक्टर्स अधा रहे हैं उन्हें भी वैंफारा था भॉष तो कुछ इस तरीके से इसको इसमें लगा देंगे और अभी भी इसमें डिजल वेसा का वैसे ही है डिजल इसका कमनी हुआ है कंपनी भी मैंने आपको पता ही दी और क्या क्या सब्सक्राइब कि दिखाया है कि अब अब इसको टाइट करके और लोग करके इसको लगा देंगे डालने को तो हम इसमें सील भी डाल देते पर अभी परेशान इतना हो चुके हैं दूसरी बात इसका पंप है यह भी कराब है यह देख लो आप इस तरीके से और इन से हमारी बात हुई तो इसकी जो हाइटोलिक है वह भी रेज देने पर या ज्यादा वजन पर लोड लोड पर दिक्कत कर रही दी और यह बिल्कुल फ्री है अभी देख लो आप तो एक करण यह भी है और यह दो आप यह कितना एक कुछ इस तरीके से भी इता पंप का पता लगाया जाता है अभी इसमें डिजल रखा हुआ है इससी करण मैंने इसका पहले पंप खुला था उसको चेंज निकिया इसलिए नहीं किया है कि हो सकता है जो इसका पंप सही हो और गल्ति कहां हो ही मेरे से वह भी आगे बाद जो आप लोगों को दिखाएंगे मेरे से कहां गलती हुई क्या चीज मुझे चेक करना चीए ती अगर वह चीज में चेक कर लेता तो ना तो भी मुझे वीडियो डालना पड़ती पर जो होता सब अच्छे के लिए होता सबसे बड़ी बात यह हुए कि प्रोब्लम मेरे ना तो ही इसकी शोट आउट हो रही है तो यह बहुत अच्छी बात है तो अभी इसको फिटिंग कर लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं मेरे से कहां गलती हुई कर दोस्तों अभी हमने कर दिया है और मेरे से कहां गलती हुई उस पीशे पर बात कर लें थे मेरे बुद्धि ने इतना सा काम नहीं करा कि इसका जो हाइडोलिक का ओईल एक बार चेक कर लें तो अभी आप लोगों को सामने चेक करेंगे इसमें जो हाइडोलिक का ओईल की लेविल क्या है थोड़ अब देखो आप इसमें आइल का और इसमें का रहेना चीए अब दिखा दो पीछ एक बार और इसको साप करेंगे इतने दिखा दो इनको इसको साप करके और वापस से लगाएंगे तो यह इस तरेके से जगे-जगे से इसमें लीक हो रहा है तो मेरे अलके से दिमाग में तो इती हो सकता है कि इसका जो और मैंने इसको चेक नहीं किया बस थोड़ी सी मेरे कि जग लटी लिया विद्व लियाओ इदर लियो तो अब हम इसको एक बार फिर से साब करके हमने को लगाया है फिर से अभी चेक करेंगे हैं आप लोगों को दिखाएंगे और सबसे अच्छी बात यह रही कि इसमें मेरी प्रोब्लम यह दखो आप इसमें कम से भी कम इसमें कि दस पंद्रा लिटर ज्यादा है और विल्कुल साफ शुत्रा देखलो आप विल्कुल साफ शुत्रा तो मेरी प्रोब्लम है यह तो शोट आउट हो चुकी है तो एक बार फिर से में जो मेरे स्टाज नरेज जांगणा कि उनका दिल से धन्यवाद करता हूं और बहुत बहुत उनको बगवान उनकी उमर दराज करें उनको बहुत लंबी उमर दें क्योंकि उन्होंने बात मुझे बिल्कुल इस्पेश्ट बोली कि आप इसका सिर्फ आईडॉलिक प्रम चेंज करना है और काफी मेरे जो मेरी ज दिखत आई आज जिन तक मेरे साथ इसा नहीं हुआ कि मेरे पास टेक्टर आया हो और मैंने उसके प्रोब्लम शोट आउट नहीं करी हो प्रोब्लम कोई सी भी हो चाहे मैंने उसे एक बार खोला हो आईडॉलिक हो गेर में गेर का भी मैंने एक वीडियो डाला हुआ है तो आजाती है प्रोब्लम है पर ऐसा नहीं होता है कि मैं अताश होके और यह बोल दूंगे यह मेरे से नहीं होगा इसमें कुछ इसी तरीके की प्रोब्लम आई थी बाकि मैंने आप लोगों को दिखाई दिया किसमें और कितना ज्यादा हो रहा है हमारा जो इंजिन का ओईल हा हुआ नहीं है अभी तक कि मैंने सब कुछ किया फिर इसका जो है इंजिन का कहां जा रहा है काफी लोगों ने मुझे अच्छा सुझाओ दिया पर यूटूब पर वीडियो नहीं था तो एक यूटूब पर वीडियो डाल गया तो कहने का मतलब यह है कि खोदा पाड़ और वीडियो पर अच्छा लगा तो इसको लाइक करें कमेंट करें शेर करें और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए जैंड जै वारत शोड बना